नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains Hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द हमारे जो छोटे बच्चे छोटे भाई हैं उनके लिए मैं बता दूं कि मैंने आपसे कहा था कि मैं बहुत जल्द आपको सिक्स सेवेंथ एट्थ, मतलब आज हम सेवेंथ की पढ़ने वाले हैं, बहुत जल्द एट्थ की भी लेकर के आएंगे, बहुत जल्द सिक्स वालों के लिए भी हम लेकर के आने वाले हैं। तो याद रखिएगा, आज सेवेंथ क्लास की हम लोग बुक आप लोगों को आज पूरे बुक पर चर्चा करने वाले हैं कि हम साल भर में पूरे वर्ष में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज हम पुस्तक के ऐसी प्रश्नावली और हमारी विषय क्रमणिका जो हमारे टॉपिक रहेंगे उन पर आज हम चर्चा करेंगे ओवरव्यू के रूप में। तो ध्यान रखिएगा, आप लोग तैयार है ना मेरे प्यारे प्यारे जितने भी बच्चे हैं जो बहुत दिन से इंतजार कर रहे हैं कि seventh class, seventh class, six class, eighth class, तो अब वो समय आ गया है, सुनहरा सुनहरा अवसर। आप लोग रेडी है ना? और रेडी है तो जल्दी से मुझे आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा कि जी सर, ठीक है ना। और वीडियो को लाइक करते जाना है और जल्दी से जल्दी शेयर करते जाना है। आपके मित्र भी होंगे, बहुत सारे दोस्त बने होंगे आपके स्कूल में, तो उनको भी आपको शेयर करते जाना है, ठीक है ना। आज हम लोग उस पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि Magnet Brains के द्वारा कक्षा छठवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के hindi medium, इंग्लिश मीडियम के बहुत सुंदर सुंदर नोट्स भी यहाँ पर बनाए गए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा में आपकी बहुत मदद करेंगे, आपको बहुत सारे नंबर दे करके जाएंगे। तो आप उनके लिए भी संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए आपको क्या करना होगा, जिस वीडियो से आप मुझे देख रहे हैं ना, उसी के नीचे जाएंगे तो एक आपको लिंक मिलेगी, उस लिंक पे आपको मिलेगा क्या, ई नोट्स और ई बुक्स, तो उसमें आपको संपर्क कर लेना है। ध्यान रखेंगे, आज की हमारी जो क्लास रहेगी वो आपकी सामने आप लोग बोर्ड पर देख रहे होंगे, आपकी पुस्तक कैसी रहेगी वो आपको ध्यान रखना है, ठीक। यहां पर आप देख रहे होंगे लिखा हुआ है कक्षा सातवीं संस्कृत रुचिरा, ठीक। हमारी बुक कौन सी है, रुचिरा बुक है, ध्यान रख लेना, रुचिरा पुस्तक का हमारा नाम है, इसको हम लोग पढ़ने वाले हैं। और द्वितीय भाग, ऐसा आपकी, आपने अगर बुक ना ली हो तो बुक भी आप लोग ले लीजिएगा जल्दी से जल्दी, ठीक। और द्वितीय भाग को पढ़ेंगे और विषय सूची पर आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं, तो आप लोग बिल्कुल सजग हो जाइए, तैयार हो जाइए, क्योंकि अब देखो ऐसे आप देख रहे होंगे, ऐसे आपकी बुक में बना भी होगा, ठीक। यहां देखिए ये दोनों बने हुए हैं हमारे हंस, और बीच में एक हमारा कच्छप बना हुआ है, मतलब कछुआ, कूर्म जिसे हम संस्कृत में बोलते हैं। तो ऐसी आपकी बुक का ऊपर का फ्रंट पेज रहेगा, बढ़िया मस्ती के साथ पढ़ेंगे, मजा आएगा, ध्यान रखना। चलिए, और ऐसे आप लोगों को अब ध्यान रखना है यहाँ कि हम लोगों की बुक के बारे में हम लोग आज चर्चा कर रहे हैं, इसको हम ओवरव्यू कहते हैं, ठीक। पूरी बुक पर चर्चा करना, पूरी बुक के बारे में पढ़ना, ये सारी चीज़ें पहले से हमें जानकारी में रखना चाहिए और इन पर हमें कैसे कैसे क्या क्या पढ़ना है वो आपको ध्यान रखना है, ठीक। चलिए, यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए सबसे पहले आपकी ये बुक बनी हुई है रुचिरा द्वितीयो भागः सप्तम वर्गीय संस्कृत पाठ्य पुस्तकम।
सप्तम वर्गीय का मतलब होता है सातवीं के स्टेज, जो हमारा सातवीं कक्षा है ना, सातवीं, उस सातवीं कक्षा के लिए है। केवल हमारी कक्षा सात के सेवेंथ क्लास के बच्चों के लिए ये हमारा। वैसे अगर देखा जाए तो सिक्स सेवेंथ एट्थ के ऊपर का फ्रंट पेज तो ऐसे ही है सारी बुकों का, लेकिन हम यहाँ सेवेंथ क्लास की बात कर रहे हैं तो सेवेंथ क्लास में यहाँ सप्तम लिखा है, उसमें अष्टम आ जाएगा और उसमें षष्टम आ जाएगा। ठीक, तो समझ रहे हैं ना। तो ऐसे सप्तम लिखा है, ये सप्तम ऐसे होता है, संस्कृत में सात को सप्तम बोलते हैं, ध्यान रखना। ठीक, अब यहां पर हम लोग देखेंगे, ये आपकी पूरी, यहाँ पर मैंने चैप्टर को यहाँ लिख दिया है और कौन सा चैप्टर है और उसका नाम क्या है, आज इस पर थोड़ा सा चर्चा करेंगे, कहानी जैसे सुनते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे और आपको आनंद भी आएगा, आप लोग मस्ती के साथ पढ़िएगा। ठीक, ध्यान रखना। पहला पाठ आपका जो रहेगा, जो आपका यहाँ पर दिया हुआ है, प्रथमा पाठा। प्रथमा पाठ समझ रहे हैं ना, मतलब पहला पाठ। ठीक, संस्कृत में पहले पाठ को, लेसन फर्स्ट को हम लोग बोलते हैं प्रथमा पाठा। ठीक, ऐसे आपको मिलेगा। संस्कृत को देखो, अगर पढ़ना है तो हमें बोलना भी सीखना पड़ेगा। अगर आपको परीक्षा में अच्छे नंबर लाने हैं तो आपको बोलना पड़ेगा, जैसे मैं बोलता जाऊं वैसे आपको बोलते जाना है। ठीक है ना, तो ध्यान रखेंगे ना। प्रथमः पाठः, प्रथमः पाठः मतलब पहला पाठ। इस पहले पाठ में, पहले शब्द में, हमारे यहाँ पहले पाठ में सुभाषितानी श्लोक मिलेंगे। आप लोग देखते हो कि ये सुभाषितानी श्लोक क्या है, आपने षष्ठम कक्षा में भी पढ़ा होगा, ठीक, लेकिन ये सुभाषितानी श्लोक क्या है, सुभाषितानी श्लोक के बारे में मैं चर्चा कर रहा हूं। ठीक, सुभाषितानी सु माने सुंदर, सु का मतलब सुंदर। जब कभी भी किसी शब्द के आगे सु लगा हो ना तो उसका सुंदर अर्थ निकलता है, अच्छा। जैसे हमने कह दिया है सु बालकः, सुंदर बालक। ठीक, तो समझ में आया, तो सु शब्द लगा है इसलिए सुंदर। और भाषितानी, भाषितानी में भाषित शब्द है, भाषित मतलब बोलना, भाषित, भाष मतलब बोलना। तो यहां लिखा है सुभाषित तानी, अर्थात सुंदर सुंदर बोलने वाली क्या उक्तियां, सुंदर सुंदर श्लोक, उनसे हमें कुछ अच्छी अच्छी जानकारी मिलेगी लाइफ टाइम जीवन के लिए, पूरे जीवन के लिए। अगर आप लोग पढ़ना चाहें और किसी को अगर सुभाषितानी श्लोक सुनाना है आपको, आपको अपनी क्या बोलते हैं उसमें 15 अगस्त में आप लोग स्कूल में सुनाते हैं ना, तो 15 अगस्त में अगर चाहें तो बहुत अच्छे अच्छे तरीके से आप सुभाषितानी श्लोक सुना सकते हैं। अगर आप किसी को स्टेज पर जाकर के आप बाल सभा, आपके यहाँ वो शनिवार को बाल सभा होती है ना, आप सुंदर सुंदर श्लोक सुना सकते हैं। बहुत सुंदर सुंदर श्लोक होते हैं, इनका अर्थ भी बता सकते हैं। मैं सारी चीजें आपको पढ़ाने वाला हूं इसमें। सुभाषितानी, ठीक, सुभाषित वचनों पर यहाँ संग्रह करूंगा और बहुत सारे श्लोक यहाँ पर आपको मिलेंगे। तो आप लोग रेडी रहेंगे ना पढ़ने के लिए? ठीक, और इसमें आपको बहुत सुंदर सुंदर श्लोक मिलेंगे। ठीक, जैसे पृथ्वी के कितने रत्न होते हैं उनके बारे में पता चलेगा आपको, ठीक है ना। और पृथ्वी में हमें किन किन लोगों के साथ कैसे क्या करना चाहिए, विद्या के साथ हमें विद्या का अध्ययन कैसे करना चाहिए, ठीक, हमें बहुत अच्छी अच्छी सीख मिलती है इससे। तो आप लोग रेडी रहना, ठीक। इस पाठ में हम लोग सुभाषित अच्छे अच्छे वचनों को इसमें पढ़ेंगे जो आपके लिए बहुत काम में आएंगे, और याद करा दूंगा आपको, आप भी मेरे साथ में गा करके पढ़ेंगे। तैयार रहेंगे? चलिए, इसके बाद दूसरे पार्ट पर मैं चर्चा करता हूं। पहले पार्ट को तो मैंने बता दिया कि इसमें हम सुंदर सुंदर सुभाषितों को पढ़ेंगे, भाषितों मतलब सुंदर सुंदर उक्तियों को पढ़ेंगे। फिर इसके बाद दिया दूसरा पार्ट, द्वितीय पार्ट। दूसरे पार्ट को हम कहेंगे संस्कृत में द्वितीय पाठः। क्या कहेंगे? द्वितीय पाठः। ठीक, फिर इसमें लिखा हुआ है दुर्बुद्धि विनिश्यति। दुर्बुद्धि का मतलब, अब यहां इसको पहले आप पाठ के सारांश को समझेंगे, पाठ के नेम को, शीर्षक को समझेंगे, जो लेसन का हमारा नाम रहता है, पाठ का नाम रहता है, उससे हमें पूरी कहानी समझ में आ जाती है। ठीक, यहां दुर्बुद्धि, बुद्धि का मतलब होता है जो हमारे माइंड, जो हमारा काम करता है ना, हम लोग कहते हैं कि यार बुद्धि आज काम नहीं कर रही है और बुद्धि से मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ऐसे कहते हैं ना, तो हमारा जो दिमाग काम करता है इसको हम बोलते हैं बुद्धि। ठीक, यहां लिखा हुआ है दुर्बुद्धि। तो हमारी दुर्बुद्धि कब हो जाती है? अच्छा, आप जब बहुत देर तक पढ़ते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, तब आपको थक जाएंगे, फिर आपका दिमाग थोड़ा उल्टा काम करने, अरे मुझे नहीं पढ़ना, मुझे नहीं पढ़ना, ऐसे ऐसे करने लगते। ठीक, इसी प्रकार से यहाँ पर भी किसी की क्या है, और कभी-कभी क्या होता है कि जब छोटे-छोटे हम लोगों में क्लास में आपस में थोड़ा-थोड़ा झगड़ा हो जाता है, तब हम वहाँ पर भी थोड़ी-थोड़ी बातचीत करने लगते हैं, तो हमारा मन बिगड़ जाता है। वही है दुर्बुद्धि हो जाना, बुद्धि हमारी पलट जाती है। विनिश्यति, उन्होंने कहा जब हमारी बुद्धि काम करना बंद कर देती है और हमारी बुद्धि मतलब उल्टा काम करना चालू कर देती है, तो समझ लेना हम क्या हो जाते हैं, फिर नष्ट हो जाते हैं। विनिश्यति का मतलब होता है नष्ट होता है, ठीक, नाश की ओर जाती है हमारी नष्ट, हमारे अंदर जो क्वालिटी थी वो सब समाप्त हो जाती है। ठीक, तो इसमें हम लोग कहानी पढ़ेंगे। अब कहानी यहां पर आपकी कैसी रहती है दुर्बुद्धि विनिश्यति की, इसमें क्या होते हैं दो हंस। आप लोगों ने अभी मैंने बताया ना, ये आपकी पुस्तक के ऊपर लिखा है, ये आपकी दुर्बुद्धि विनिश्यति में भी अंदर मिलेगा आपको, पाठ के, आपका पाठ के ऊपर लिखा हुआ है, यहीं पर तो दुर्बुद्धि हो जाती है। कैसे? अब ये दो हंस हैं, ये दोनों एक इसका, ये दोनों हमारे जो हंस हैं, तो ये दोनों हंस और एक कछुआ, ये दोनों एक तालाब में रहते हैं। तालाब में रहते हैं तो वहाँ कुछ मछुआरे आ जाते हैं, और मछुआरे आ जाते हैं तो वो कहते हैं कि आज तो यहाँ पर हम हंसों को और कछु मछुआरों को और मछलियों को खाएंगे। तो ये लोग बात सुन लेते हैं और कछुआ कहता है कि नहीं, मुझे भी आपके आप लोग ये बताइए, यहाँ मछुआरे आएंगे तो हम लोगों को मार देंगे। तो बोले कुछ उपाय सोचते हैं। बोले एक काम करना कि मैं एक डंडी दूंगा आपको, तो दोनों लोग अपने इसमें चोंच में दबा करके और मुझे बीच में दबा लेना और उड़ करके यहाँ से चलेंगे। इसीलिए तो देखो ये उड़ करके जा रहे हैं। लेकिन क्या होता है, वो हंस कहते हैं कि आप तो मानोगे नहीं, अगर जब आप उड़ करके जाओगे तो लोग नीचे से चिढ़ाएंगे कि आज कछुआ भी उड़ रहा है। कछुए को तो पंख होते नहीं है, पंख तो हंसों के होते हैं। तो लोग आपको चिढ़ाएंगे कि देखो आज क्या यहाँ जमाना आ गया, अब तो कछुए भी उड़ने लगे हैं। तो आप वहां पर कोई बातचीत नहीं करना, नहीं तो बातचीत करोगे तो आपके इस लकड़ी से आपका क्या हो जाएगा, आपका लकड़ी छोड़ दोगे आप बोलोगे तो, और नीचे गिरोगे तो आप नष्ट हो जाओगे। और ऐसी कुछ कहानी है इसमें कि लास्ट में कछुआ नीचे गिर जाता है और लास्ट में वह नष्ट हो जाता है, मछुआरे उसको पकड़ करके खा जाते हैं। तो ऐसी कहानी आपको इसमें मिलेंगी, बहुत मजेदार कहानियां मिलेंगी, तो आप लोग ध्यान रखना, तैयार रहना बिल्कुल ठीक। इसके बाद तृतीय पाठ पर चलेंगे। तृतीय पाठ मतलब तीसरा पाठ, तृतीय, तृतीय पाठ, ठीक। तो तीसरे पाठ पर चलने वाले हैं और तीसरे पाठ में आपको मिलेगा स्वावलंबनम। तीसरे पाठ का नाम यहां क्या दिया हुआ है? स्वावलंबनम। स्वावलंबनम समझते हैं? स्वावलंबी बनना। स्वावलंबनम का मतलब स्वावलंबी बनना, अर्थात स्वयं अवलंबी, अर्थात सेल्फ सेल्फ डिफेंस, अपना काम स्वयं करना, अपना काम स्वयं करना, किसी से दूसरे से नहीं कराना चाहिए। आप लोगों को होमवर्क मिलता है, किसी से दूसरे से कराते हो क्या? नहीं, दूसरे से कराओगे तो आपकी हैंडराइटिंग कभी सही नहीं होगी। अगर आप दूसरों से यहां पर लिख लोगे, अपना होमवर्क नहीं करोगे, अपनी कॉपी नोटबुक तैयार नहीं करोगे, तो आपसे कभी कुछ बनेगा नहीं। इसीलिए हमें स्वयं लिखना चाहिए। हमसे कभी हैंडराइटिंग हमारी खराब होती है, लेकिन जब हम बार बार ट्राई करते हैं, बार बार लिखते हैं, तो हमारी हैंडराइटिंग सही हो जाती है। इसीलिए हमें स्वावलंबी बनना चाहिए, आत्मनिर्भर, हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए। ध्यान रखोगे तो ये स्वावलंबी बनने की कहानी है। यहाँ पर भी आपको एक दो मित्रों की कहानी है, जो दो मित्रों की कहानी यहाँ पर मिलेगी। उसके यहाँ नौकर रहते हैं, उसके यहाँ नौकर नहीं रहते हैं, वो अपना काम स्वयं करता है, वो नौकरों से करवाता है। तो ऐसी कहानी इसमें आपको स्वावलंबी बनने की मिलेगी। ध्यान रखोगे, स्वावलंबी बनोगे। चलिए आप भी स्वावलंबी बनना, अपना होमवर्क स्वयं करना और आप अपने से ही आपको पढ़ना है। यहाँ अपने से ही पढ़ोगे तो आपको जल्दी आएगा और गारंटी मेरी है कि मैं आपको सिखा दूंगा संस्कृत बोलना, संस्कृत पढ़ना, ठीक है ना? तैयार हैं? चलिए आगे देखिए चतुर्थ पाठ। चतुर्थ का मतलब चौथा पाठ, हमारा चौथे नंबर का पाठ रहेगा चतुर्थ पाठ। आप लोग रेडी हैं? चलिए इसमें लिखा हुआ है पंडिता रमाबाई। पंडिता रमाबाई एक चैप्टर का नाम है। पंडिता रमाबाई कौन थी? एक बहुत ही ऐसी महिला वो थी, रमाबाई महिला थी और पहले उस समाज पर समाज में लड़कियों को पढ़ाने के लिए प्रोत्साहन नहीं किया जाता था। पहले लड़कियों को पढ़ाया नहीं जाता था, केवल लड़कों को थोड़ा बहुत पढ़ा दिया, काम चलने लगा, लड़कियों को नहीं पढ़ाया जाता था। इसीलिए पंडिता रमाबाई ने एक अभियान चलाया और स्त्री शिक्षा पर जोर दिया। इस पाठ में हम यही चर्चा करेंगे कि लड़कियों को पढ़ाने से क्या होता है, अर्थात हमें लड़कियों को भी पढ़ाना चाहिए और हमें लड़कों को भी पढ़ाना चाहिए। इस पाठ से हम लोगों को ये मिलेगा उन्होंने कितनी परेशानी में कैसे पढ़ करके यहाँ पर पहुंची हैं और यहाँ आज चैप्टर में उनका नाम लिखा हुआ है। ठीक, तो चलिए आगे देखें पंचमः पाठा क्या दिया हुआ है, पंचमः पाठः। अब पांचवें पाठ पर चलेंगे। पांचवें पाठ में क्या दिया हुआ है, सदाचारः। सद प्लस आचारः सदाचारः। सदाचार का मतलब समझते हैं, अच्छे आचरण। हमें अच्छा बोलना चाहिए, हमें अच्छा कहना चाहिए, हमें अच्छे से सबके साथ व्यवहार करना चाहिए। जब हम कहीं जाते हैं तो हमारा बिहेव अच्छा रहना चाहिए, हमें किसी से गलत नहीं बोलना चाहिए, हमें माता-पिता का सम्मान करना, अपने से बड़ों का सम्मान करना चाहिए, छोटों को प्रेम करना चाहिए। ये अच्छे आचरणों में आते हैं। हमें गुरु का सम्मान करना चाहिए, स्कूल हमें प्रॉपर तरीके से कैसे जाना है वो भी हमें ये आचरण के हमारे उसमें आता है। ठीक, तो इस प्रकार की सारी चीजें इस पाठ से हम लोग सीखेंगे। तैयार रहेंगे? चलिए आगे देखें षष्ठा पाठा, अर्थात सिक्स नंबर का चैप्टर, छठवें नंबर का पाठ रहेगा हमारा, और इसमें आपको मिलेगा संकल्प सिद्धिदायका। संकल्प सिद्धिदायका, संकल्प सिद्धिदायक। अगर यहाँ पर आप इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या ऐसी चीज पढ़ेंगे कि अगर हम कोई मन में कोई चीज ठान लेना, अगर आपने मन में निश्चित कर लिया कि मुझे रोज एक हैंड हैंड राइटिंग एक पेज लिखनी है तो हमारी हैंड राइटिंग सुधर जाएगी। आप डेली एक हैंड राइटिंग लिखेंगे तो आपकी हैंड राइटिंग बहुत प्यारी हो जाएगी। आप सोचेंगे कि मुझे किसी से अपना वर्क नहीं करवाना है, पूरा प्रोजेक्ट अपने खुद से तैयार करना है, पूरी नोटबुक तैयार करना है और जो सर पढ़ाएंगे मुझे अच्छे से पढ़ना है। आप एक, एक आप क्या करेंगे, आप प्रॉमिस कर लेंगे अपने आप से, तो आपसे वो क्या हो जाएंगे लास्ट में आपको उसका परिणाम मिलेगा, संकल्प सिद्धि दायका। वो सारी चीजें आपको यहां से मिल जाएंगी, ठीक है ना। चलिए आगे देखें, इसके बाद लिखा हुआ है सप्तमः पाठा, सातवें नंबर का पाठ है और सातवें नंबर के पाठ में क्या दिया हुआ है, देखें त्रिवर्ण ध्वजा। त्रिवर्ण, त्रिवर्ण ध्वजा का मतलब त्रिवर्ण माने तीन रंग और ध्वजा माने झंडा, ठीक, अर्थात तिरंगे की बात कर रहे हैं। तीन वर्णों के, तीन रंगों से बना हुआ ध्वज क्या है, हमारा तिरंगा, ठीक। तो त्रिवर्ण ध्वजा के बारे में यहां हम लोग चर्चा करेंगे। आप लोग बिल्कुल अच्छे से पढ़िएगा, बिल्कुल आपको कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सारी चीजें एक एक चीज मैं आपको बताने वाला हूं, तो ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ें, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और ये देखें अब सातवें पाठ के बाद हम लोग चलेंगे आठ नंबर के पाठ पर, अष्टमः पाठः। क्या दिया हुआ है, अष्टमः पाठः अहमपि विद्यालयम गमिष्यामि। इसका मतलब होता है मैं भी विद्यालय को जाऊंगा।
मैं भी विद्यालय को जाऊंगा या मैं भी विद्यालय को जाऊंगी। लड़की होगी तो जाऊंगी और लड़का होगा तो जाऊंगा। ठीक, तो यहां पर अहमपि विद्यालयम गमिष्यामि। अब यहाँ अष्टम पाठ में आपको ऐसा मिलेगा कि एक छोटी सी लड़की रहती है, उसके परिवार की स्थिति खराब होती है, तो माता और पिता, माँ माँ और उस वो बच्ची और पिता उसके बीमार रहते हैं, ठीक है ना, वृद्ध रहते हैं, उनको कोई बीमारी हो जाती है, तो वो लड़की और और वो उसकी मम्मी काम करने जाते हैं, घर घर में काम करते हैं, घर घर में काम करते हैं और घर का भरण पोषण करते हैं, तो पढ़ने के लिए फीस नहीं रहती है। तो फिर उसको कोई एक ऐसी महिला मिलती है, एक कोई एक ऐसी लेडीज़ मिलती है जो उसको कहती है कि बच्चों के लिए गवर्नमेंट के द्वारा निःशुल्क शिक्षा का अभियान चलाया जा रहा है, जैसे Magnet Brains के द्वारा निःशुल्क शिक्षा का अभियान चलाया जा रहा है, ठीक है ना। अर्थात यहाँ पर भी आपको कोई पैसा नहीं लगता है। तो इसमें भी, उसमें भी वो कहते हैं सरकार के द्वारा आप जाएंगे तो वहां पर आपको क्या है, बिल्कुल फ्री शिक्षा मिलती है, फीस नहीं लगती सरकारी स्कूल में, ठीक है। तो वहां पर आपको इस पाठ में भी आपको यही मिलेगा। यहाँ पर भी Magnet Brains के द्वारा भी आपसे कोई फीस नहीं ली जाती है। तो फिर क्या है, पढ़ने में हमको क्या जाता है, पढ़ना चाहिए अच्छे से, ठीक है ना। तो इसीलिए यहाँ पर उन्होंने फिर वो बच्ची कहती है नहीं मैं पढ़ने जाऊंगी, मैं पढ़ने के लिए जाऊंगी, अहम अपि विद्यालयम गमिष्यामि, मैं भी पढ़ने को जाऊंगी, ऐसे ऐसे डांस करती, छोटी सी बच्ची रहती है, ठीक। तो इस पाठ में हम लोग वो पढ़ने वाले हैं, पढ़ेंगे ना आप लोग। चलिए आगे देखें, नौवां पाठा, नौवें नंबर का पाठ है, ध्यान रखना, नौवें नंबर का पाठ हमारा, जिसको हम संस्कृत में कहते हैं नौमः, नौमः पाठा। यहाँ लिखा है विश्व बंधुत्वम। विश्व बंधुत्व का मतलब जानते हैं आप, क्लास में जाते हैं, ठीक है ना, जब आप लंच बॉक्स लेके जाते हैं, ठीक, आप कहीं रहते हैं एक साथ, तो पूरी क्लास से हमें बिल्कुल मिलकर के रहना चाहिए, क्योंकि वहाँ जितने भी हम लोग जाते हैं पढ़ने के लिए सारे हमारे भाई बहन होते हैं। हमको बहुत अच्छे से मिलजुल करके पढ़ना चाहिए। जब मिलजुल करके हम काम करते हैं ना, तो वो उसका हमें परिणाम बहुत अच्छा मिलता है। इसीलिए विश्व बंधुत्व की भावना, इसीलिए कहा गया है कि पूरे संसार को भी मिलकर के रहना चाहिए। वसुधैव कुटुंबकम, अभी आप, आपको इस पाठ में मिलेगा, मैं पूरी कहानी आपको अच्छे से बताऊंगा, आपको सारी कहानी रट जाएगी, बहुत अच्छे से आपको पूरी कहानी एक एक पूरी सुनाऊंगा, ठीक। तो ध्यान रखोगे ना, पढ़ोगे, बस मैं जो बोलता जाऊं वो आपको तैयार करते जाना है, करते जाओगे, प्रॉमिस करना, बता दिया। हाँ चलिए, अब दसवां पाठा, दसवां पाठा दिया हुआ है, दसवां का मतलब दस नंबर का पाठ, ठीक। यहां लिखा है समवायो ही दुर्जया, समवायो ही दुर्जया। अब यहां पर भी हम लोग क्या है, समवाय दुर्जया, दुर्जन व्यक्तियों से हमें कैसे दूर रहना है, दुर्जन दुष्ट व्यक्तियों से हमें कैसे व्यवहार करना है, दुष्ट व्यक्तियों से कैसे दूर रहना है, उसके बारे में भी यहाँ पर हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक। चलिए, बुरे लोगों से, मतलब जो कभी-कभी हम लोगों को ऐसे मिल जाते हैं, रास्ते में मिल जाते हैं चलते हुए, तो कभी कहने लगते हैं कि लो ये टॉफ़ी ले लो, मेरे साथ चलो, तो वो दुष्ट व्यक्ति होते हैं जो आपको गलत हैबिट डलवाते हैं, अच्छी आदत, अच्छे आचार नहीं सिखाते हैं, ऐसे लोगों से हमें दूर रहना चाहिए। फिर इसके बाद एकादशः पाठः, क्या दिया हुआ है? एकादशः पाठः। एकादश का मतलब होता है ग्यारह नंबर का पाठ, एक और दस एकादश। देखो दस का मतलब दसम, दस पाठ, और एक का मतलब एक, मतलब एक और दस बराबर ग्यारह है। ग्यारह नंबर का पाठ होगा विद्या धनम। मतलब आपके पास कितना भी बड़ा ज्यादा पैसा आ जाए, कितना भी आपके पास रुपया पैसा हो, लेकिन अगर आपके पास ज्ञान नहीं है, आप पढ़ना लिखना नहीं जानते हैं, आपको लिखना नहीं आता, आपको पढ़ना नहीं आता है, तो आपका किसी काम का कुछ नहीं है। इसीलिए सबसे बड़ा धन क्या होता है, सबसे बड़ी प्रॉपर्टी क्या होती है? ज्ञान, विद्या आपके पास होनी चाहिए। अगर आपके पास विद्या है तो आप सबसे बड़े ज्ञानी हैं, सबसे बड़े धनवान हैं। इसीलिए ध्यान रखना कि विद्या धन सर्वोपरि है, विद्या से बड़ा कोई धन नहीं होता है। ध्यान रखोगे, इसीलिए हमको पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है, और हमको खेलने के टाइम पर खेलना भी है, पढ़ने के टाइम पर पढ़ना है। Magnet Brains के द्वारा आप लोगों को सारी चीजें बिल्कुल फ्री दी जा रही हैं, बढ़िया से पढ़िए। यहाँ से आपकी क्लास जैसे ही शुरू होगी ना तो मस्ती आएगी, मस्ती के साथ मजे करेंगे और पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए द्वादशः पाठः, द्वादश, देखिए दस माने दस और द्वा माने दो, तो दस में आप दो प्लस कर दोगे तो आपका द्वादश बन जाएगा, बन जाएगा तो द्वादश तो मतलब बारह है। बारह नंबर का आपका पाठ होगा कौन सा? अमृतम संस्कृतम। अमृतम संस्कृतम। अब अमृतम संस्कृतम, जो संस्कृत हमारी है वो क्या है? अमृत रूपी संस्कृत है, अमृत रूपी संस्कृत है। और संस्कृत को अमृत कहा गया है, सभी भाषाओं की जननी कहा गया है, सभी भाषाओं की माता कहा गया है। इसीलिए आपको ध्यान रखना है अमृतम संस्कृतम। त्रयोदशः पाठः, त्रयोदश, यहां पर भी दस और तीन तेरह, ठीक, तो यहां पर भी त्रयोदश पाठ है। और यहां पर लालन गीतम, लालन गीत का मतलब होता है प्रेम और प्यार का गीत, संस्कृत में आपको मिलेगा यहाँ। तो इस प्रकार से पूरी हम बुक को पढ़ेंगे और आप लोग भी पढ़ेंगे, तैयार रहना, बहुत जल्द आपका हम नया एक चैप्टर, पहला चैप्टर लेके आने वाले हैं, तो आप लोग तैयार रहेंगे ना, ध्यान रख लेना, ठीक, बहुत जल्द मिलेंगे। चलिए ये आपकी बुक हो गई है और ये तो आप लोगों को मालूम है, आपको निःशुल्क शिक्षा का यहाँ पर दिया जा रहा है। भारत का एकमात्र ऐसा platform Magnet Brains Hindi medium, Magnet Brains, ठीक है ना, जो आप लोगों को निःशुल्क शिक्षा दे रहा है। आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आप सीबीएसई बोर्ड hindi medium से हो, सीबीएसई बोर्ड इंग्लिश मीडियम से हो, आप चाहे यूपी बोर्ड से हो, bihar board से हो, mp board से हो, delhi board से हो, राजस्थान बोर्ड से हो, कहीं से भी हो, आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना, Magnet Brains आपके लिए यहाँ पर सारा कुछ व्यवस्था करके रखे हैं, तो आप लोग बढ़िया से पढ़ते रहिएगा। और हाँ, आपको जाते जाते मैं बता दूं कि Magnet Brains के द्वारा क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक के आपको hindi medium और इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी यहाँ पर तैयार हुए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा में अच्छे अच्छे अंक लाने में आपकी मदद करेंगे। तो आपको जैसे ही वीडियो के नीचे जाएंगे तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहाँ से प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखना, बहुत जल्द आपका फर्स्ट चैप्टर लेके आऊंगा। तब तक के लिए जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।